हेलो डियर स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ग्रुप 16 पी ब्लॉक के लिए कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ग्रुप 16 में जो एलिमेंट्स होते हैं हमारे पास में, ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेल्यूरियम और पोलोनियम। ओके, तो पोलोनियम यहाँ पर क्या होता है? रेडियो एक्टिव। तो देखिए जो पोलोनियम होता है रेडियो एक्टिव है और इसकी जो हाफ लाइफ है, ओके, टी हाफ, ये होती है 13.8 डेज। तो देखिए आपको ये इंपॉर्टेंट रिएक्शंस याद रखनी है यहाँ पे कुछ, जैसे F E S O four, okay, F E S O four क्या हो गया? फेरस सल्फेट, ठीक है। इसको जब हम हीट करते हैं, ओके, इसको जब हम हीट करते हैं तो क्या क्या बनता है यहाँ पर, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो देखिए यहाँ पर ये बनता है F E two O three sulphur dioxide and sulphur trioxide, okay, S O three. अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो K two C R two O seven, okay, इसके साथ में जब सल्फर डाइऑक्साइड गैस रिएक्ट होती है, ठीक है, in presence of H two S O four, okay, तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है K two S O four and chromium sulphate C R two S O four whole thrice and H two O, okay. Now dear students, आपको याद रखना है जो C R two S O four whole thrice है, इसमें क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा? तो क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर होगा प्लस थ्री, ठीक है। तो ये ग्रीन कलर का होता है, C R two S O four whole thrice कैसा होता है? ग्रीन कलर का होता है। तो जो यहाँ पर हमने पहली रिएक्शन देखी थी F E S O four वाली, उसमें से सल्फर डाइऑक्साइड की ये आपने एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी देखी, ठीक है। अब देखिए सल्फर ट्राइऑक्साइड जो होता है यहाँ पे, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए एस ओ थ्री का स्ट्रक्चर ये इस तरह से होता है, ये रहा एस ओ थ्री का स्ट्रक्चर। यहाँ पर जो पाई बॉन्डिंग होती है वो कौन सी होती है? D pi P pi bonding होती है यहाँ पे। और ये जो एस ओ थ्री है, ओके, ये यहाँ पर थ्री एलोट्रॉपिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, alpha, beta and gamma, okay. तो जो यहाँ पर गामा सल्फर ट्राइऑक्साइड होता है, गामा एस ओ थ्री, उसका स्ट्रक्चर देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ट्राइमर फॉर्म में रहता है। तो देखिए साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है, एस ओ एस इस टाइप से यहाँ पर ये स्ट्रक्चर होता है सिक्स मेंबर का, ओके। और हर एक सल्फर पर double bond O, double bond O इस तरह से प्रेजेंट होता है, ओके, ये आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया ट्राइमर आपका। तो देखिए यहाँ पर किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो साइक्लिक ट्राइमर है, ओके, यहाँ पर एस ओ थ्री का जो ट्राइमर है इसमें क्या सल्फर सल्फर बॉन्ड है, तो आंसर क्या होगा? नो, ओके। तो अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमने जो ओरिजिनल रिएक्शन देखी थी F E S O four वाली, इसमें अगर हम F E two O three इसके लिए कुछ पॉइंट्स डिस्कस करें तो देखिए जो F E two O three होता है, okay, F E two O three, ये एच सी एल के साथ में जब आप इसका रिएक्शन करवाते हो तो यहाँ पर मिलता है आपको एक Lewis acid F E C L three. F E C L three क्या है? एक लेविस एसिड है और यहाँ पर ये एग्जिस्ट करता है डायमर के फॉर्म में, ओके, जैसे aluminium chloride, aluminium chloride A L C L three dimer के फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है क्योंकि लेविस एसिड है, तो A L two C L six के फॉर्म में रहता था। इसी तरह से यहाँ पे ये F E two C L six इस टाइप से भी एग्जिस्ट करता है।
एंड अगर आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन देखी होगी तो वहाँ पर भी हम एक लिविस एसिड लेते हैं तो F E C L three वहाँ पर भी हम यूज़ करते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, अब देखते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। तो देखिए ये जो कंपाउंड है N A two S two O three, okay, इस कंपाउंड को बोलते हैं सोडियम थायोसल्फेट, ठीक है। तो ये एक्चुअली में वाइट सॉलिड के फॉर्म में रहता है और इजीली डिजॉल्व हो जाता है वाटर में। साथ में यहाँ पर ये जो कंपाउंड है N A two S two O three sulphur का जो कंपाउंड है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये एज ए रिड्यूसिंग एजेंट भी यूज़ हो सकता है। साथ में यहाँ पर ये जो कंपाउंड है N A two S two O three, इसको एज ए ब्लीचिंग एजेंट भी यूज़ किया जा सकता है, ओके, जैसे कि वूल को, कॉटन को, सिल्क को, सोप्स को, इनको ब्लीच करने में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। अगर हम मेडिसिनल यूज़ का देखें तो यहाँ पर ये जो है सोडियम थायोसल्फेट, ये साइनाइड पॉइजनिंग में भी यूज़ हो सकता है। Then next important use of this compound N A two S two O three, okay, ये होता है फोटोग्राफी में, ओके, फोटोग्राफी में इसका जो सॉल्यूशन होता है इसको हाइपो सॉल्यूशन भी कहा जाता है N A two S two O three का। अगर आप रेडॉक्स टाइट्रेशन पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप काफ़ी देखेंगे N A two S two O three के टाइट्रेशंस। सो देखिए N A two S two O three, इसका अगर हम लोग लेबोरेटरी मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखें तो देखिए ये प्रिपेयर हो सकता है बाय सल्फ़र। सल्फ़र को आप क्या करोगे, एक्वस N A O H solution में बॉयल कर दोगे, ओके। तो यहाँ पर बॉयल करने के बाद में ये आपको मिल जाता है एन ए टू एस और साथ में hypo that is N A two S two O three and H two O, okay. तो N A two S two O three हमारा सोडियम थायोसल्फेट हमको यहाँ पर मिल जाता है। Now N A two S two O three sodium thiosulphate, इसको बनाने का एक और मेथड है। तो देखिए ये है N A two C O three से बनाने का मेथड, ठीक है। तो देखिए N A two C O three यहाँ पर अगर आप इसको सल्फर डाइऑक्साइड के साथ में ट्रीट करते हो in presence of H two O, तो यहाँ पर बनता है N A H S O three, okay, और बनती है गैस कार्बन डाइऑक्साइड। तो देखिए अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो N A H S O three है, ओके, ये जो यहाँ पर N A H S O three है, ओके, ये N A two C O three, okay, जो N A two C O three हमारा फर्स्ट स्टेप में था, इसी के साथ रिएक्ट कर कर दे देता है आपको N A two S O three and H two O and carbon dioxide. तो देखिए अगर इसको पूरे अभी रिएक्शन को मैं समराइज़ करूं तो N A two C O three, okay, ये हमने शुरुआत में लिया एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, यहाँ से हमारा बना N A H S O three, इसको हम सोडियम बाइसल्फाइट भी बोल सकते हैं, ओके, बाइसल्फाइट बन गया हमारा। Sodium bisulphite again N A two S O, N A two C O three sodium carbonate के साथ में रिएक्ट करके क्या बना रहा है, N A two S O three, इसको हम क्या बोल सकते हैं, सोडियम सल्फाइट, ओके। तो ये देख सकते हो sodium sulphite N A two S O three यहाँ पर हमारा बन चुका है। अब देखिए अब देखिए ये जो आपका N A two S O three sodium sulphite यहाँ पर बना है फर्स्ट और सेकंड रिएक्शन के बाद में, इसको जब सल्फर के साथ ट्रीट करते हैं तो यहाँ पर हमारा N A two S two O three जो कि हमको बनाना था, ठीक है, ये हमारा यहाँ पर फाइनली बन जाता है। तो ये यूज़ होता है फोटोग्राफी में N A two S two O three. अब देखिए ग्रुप 16 जब हम पढ़ते हैं तो concentrated H two S O four, okay, so sulphuric acid काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आता है, किंग ऑफ केमिकल्स भी कहा जाता है सल्फ्यूरिक एसिड को। तो देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि H two S O four H B R बनाने के लिए, ओके, मतलब अगर हम इस रिएक्शन को देखें तो N A B R plus H two S O four यहाँ पर प्रोडक्ट में क्या बनेगा, N A H S O four and H B R, ठीक है। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इस रिएक्शन को हम यूज़ क्यों नहीं करते हैं to prepare H B R, okay, H B R को बनाने के लिए हम इस रिएक्शन को क्यों यूज़ नहीं कर सकते हैं ना। तो देखिए रीज़न यहाँ पर ये होता है कि एच बी आर जो इस रिएक्शन में आपको बनता हुआ दिख रहा है, ओके, एच बी आर जो इस रिएक्शन में आपको प्रोडक्ट में बनता हुआ दिख रहा है, ये क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ओके। एच बी आर यहाँ पर क्या है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, है ना। तो ये क्या करता है, एच बी आर जैसे ही बनता है यहाँ पे, तो ये H B R H two S O four में, क्योंकि रिएक्शन तो हो रही है तो H two S O four अभी भी होगा वहाँ पे कुछ ना कुछ, तो ये एच बी आर क्या करता है, H two S O four को, H two S O four को एच बी आर यहाँ पर क्या कर देता है, कन्वर्ट कर देता है, मतलब रिड्यूस कर देता है किसमें, सल्फर डाइऑक्साइड में, और साथ में एच बी आर खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है बी are to में, है ना। तो एट द एंड आपको एच बी आर ना मिलते हुए फाइनली क्या मिलेगा, ब्रोमीन या बी are to मिल जाएगा। तो फाइनली हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि एच बी आर प्रोड्यूस करने के लिए हम इस रिएक्शन को, मतलब N A B R and H two S O four को मिलाकर एच बी आर नहीं बना सकते हैं। देन हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो एच टू एस और एच टू ओ, ओके, अगर इन दोनों में हम देखें तो देखिए ऑक्सीजन के नीचे पीरियोडिक टेबल में होता है सल्फर, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की ज़्यादा होती है, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा होती है, ऑक्सीजन की, ठीक है, सल्फर से। लेकिन एसिडिक नेचर किसका ज़्यादा है, एच टू एस का। एसिडिक नेचर किसका ज़्यादा है, एच टू एस का। तो यहाँ पर इसके लिए आपको अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि why acidic nature of H two S is more than H two O, okay, तो देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, तो देखिए जो एच और एस का बॉन्ड है, ओके, ये ओ एच बॉन्ड के कंपैरिजन में वीक है, ओके, एच एस बॉन्ड जो है, ये जो H single bond S bond जो है ये वीक है किसके कंपैरिजन में, then O H bond, okay. तो जब यहाँ पर वीक बॉन्ड होगा तो इजीली एच पॉजिटिव वहाँ पर निकल जाएगा, और इसीलिए एच टू एस जो है ये क्या है, मोर एसिडिक होगा किसके कंपैरिजन में, एच टू ओ के कंपैरिजन में।
Now dear students, group 16 का इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऑक्सीजन का important compound ozone. Okay, so next concept is related to ozone. तो देखिए ओजोन जो होता है I negative, okay, iodide ion, इसके साथ में यहाँ पर आयोडाइड को ये कन्वर्ट कर देता है इनटू आयोडीन। ओके, और ये आयोडाइड का सोर्स, ओके, ये आयोडाइड का सोर्स आपका एच आई भी हो सकता है या फिर के आई भी हो सकता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये एच टू ओ की प्रेजेंस में आई टू और साथ में O H negative and O two gas में कन्वर्ट हो जाएगा ओजोन। ओके, अब देखिए, आ, यहाँ पर अगर ये जो आई टू बना है हमारा, है ना, तो ओजोन के साथ में अगर मॉइस्ट आई टू ओ, ओके, मतलब I two plus H two O, इसको हम क्या बोलेंगे, मॉइस्ट आयोडीन। तो यहाँ पर प्रोडक्ट में क्या बन जाता है, H I O three. Okay, H I O three इसको हम क्या बोलते हैं, आयोडिक एसिड। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो एच आई ओ थ्री जिसको हम बोलते हैं आयोडिक एसिड, ये यूज्ड होता है as a oxidising agent. Okay, mainly used as a oxidising agent. अब देखिए जो ओजोन होता है ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह भी यूज़ हो सकता है और रिड्यूसिंग एजेंट की भी तरह यूज़ हो सकता है। ओके, अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह हम देखें तो देखिए जैसे ये P B S, okay, P B S को ओजोन कन्वर्ट कर देता है into P B S O four and O two. Okay, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू है और यहाँ पर है प्लस सिक्स, तो आप देख सकते हो ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ गया। तो ओजोन ने यहाँ पर इसको क्या करा है, ऑक्सीडाइज करा है। नाउ एक और रिएक्शन देख लेते हैं हम जहाँ पर ओजोन एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह यूज़ हो रहा है। तो देखिए फॉर एग्जांपल अगर हम देखें के आई का रिएक्शन, ओके, जो अभी हमने लास्ट में भी देखा था, के आई का रिएक्शन ओजोन के साथ में, तो यहाँ पर क्या बन जाता है, K O H plus I two plus O two. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन है, ओके, और यहाँ पर प्रोडक्ट में क्या है, ज़ीरो। तो यहाँ पर माइनस वन से ज़ीरो मतलब इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओजोन का ऑक्सीडाइजिंग नेचर। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पर ओजोन जो है वो एज ए रिड्यूसिंग एजेंट भी काम कर सकता है, ठीक है। तो देखिए ओजोन का अगर हम रिड्यूसिंग नेचर देखें तो देखिए H two O two plus ozone ये इसको कन्वर्ट कर रहा है H two O and O two में। सो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हो एच टू ओ टू में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर हाइड्रोजन परऑक्साइड में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, माइनस वन, और एच टू ओ में कितना है, माइनस टू। तो यहाँ से यहाँ आप देख सकते हो ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज़ हो रहा है और डिक्रीज़ हो रहा है तो डेफिनेटली ओजोन यहाँ पर क्या है, एक रिड्यूसिंग agent. Ozone is a reducing agent. Similarly एक और रिएक्शन देख लेते हैं, जैसे बैरियम पर ऑक्साइड। ओके, यहाँ पर आप देखोगे तो इसका नाम क्या है, बैरियम पर ऑक्साइड। ठीक है, तो बैरियम पर ऑक्साइड का रिएक्शन आप देखिए, B A O two plus ozone, यहाँ पर मिल जाएगा B A O plus O two. तो अगेन आप अगर ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो पर ऑक्साइड है, ऑक्सीजन माइनस वन पर है, यहाँ पर माइनस टू पर है, ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज हुआ तो डिक्रीज हुआ तो ओजोन यहाँ पर क्या है, reducing agent. So dear students, that's all for this video. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.